अब मैं आपको Kabir के दोहे बताऊंगी। Kabir के दोहे में बिरह जलाई में जलो जलती जलहारी जाऊं, मैं दुखिया जलहारी जले सतो कहा बुलाऊं। प्रस्तुत साखी कबीरदास के विरह को अंग से उद्घृत है। कबीरदास जी इस साखी में प्रभु के वियोग में दुखी भक्त की वेदना का वर्णन कर रहे हैं कि भक्त किस प्रकार से दुखी है और उसकी वेदना का वर्णन है। व्याख्या में है कि मैं विरह के कारण जली जा रही हूँ, यानी आत्मा एक विरहिणी एक जीव है, जिस प्रकार से वह कहती है कि मैं विरह के कारण जली जा रही हूँ। अपनी इस अवस्था में मैं गुरु रूपी मैं गुरु रूपी तालाब के निकट जाती हूँ, यानी वह गुरु रूपी तालाब के निकट जाती है। एक विरहिणी है जीव, बताती है कि मैं यहाँ अपनी आग बुझा लूँगी, पर मुझे देखते ही वह तालाब भी जलने लगता है। यानी विरह की अग्नि इतनी भय इतनी भयंकर है कि उस विरह की अग्नि में तालाब के किनारे वह विरहिणी गई है कि मैं अपनी अग्नि बुझा लूँगी, लेकिन वह तालाब भी उस विरह की अग्नि से, उस विरहिणी की विरह की अग्नि से तालाब भी जलने लगता है। हे संतो, मुझे बतलाओ कि संग इस आग को मैं कहाँ किस प्रकार से बुझाऊं। अब वो कहती है विरहिणी कि मैं इस अग्नि को किस प्रकार से बुझाऊं। जलती जलो बलिहारी जाऊं, बलिहारी जलो मैं अनुप्रास अलंकार है। इसमें वर्ण की आवृत्ति बार बार हुई है, इसमें जो वर्ण की आवृत्ति बार बार हुई है। जाऊं और बुलाऊं में ध्वनि साम्य है, जाऊं और बुलाऊं में ध्वनि साम्य हो गया है। और इसी प्रकार से अन्योक्ति अलंकार का यहाँ पे वर्णन किया गया है कि मैं जलती जा रही हूँ और मैं जलन के मारे, मेरी जलन के मारे तालाब भी क्या है, जल चुका है। यहाँ जलती हुई नारी की बलिहारी का तात्पर्य का वर्णन है।